जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सबका अब एक ही एग्जाम बचा हुआ है सब्सिडी का, indian economy, ठीक है। तो इस सब्जेक्ट से जुड़े जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं उसको मैं आप लोगों को समझाऊंगा। चूंकि टाइम कम है इसलिए लगातार अब आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड होगा। अगर आप इससे पहले हमारे वीडियो को देखे हैं तो आपको पता ही होगा कितना इफेक्टिव मेरा वीडियो होता है। और आप अब अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पार्ट टू ही नहीं मैं पार्ट थ्री में भी आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगा और पार्ट थ्री का प्रिपरेशन ठीक ढंग से करवाऊंगा। आप लोग इस चैनल से बहुत हाल ही में जुड़े हैं, लेकिन पार्ट थ्री में तो पहले से जुड़े रहेंगे। तो पार्ट थ्री का एग्जाम आप लोगों का बहुत ही शानदार होने वाला है, शानदार होगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल के साथ जुड़ जाएं, ठीक है। अभी जो मैं चैप्टर वाइज पूरे बुक से आप लोग देखे होंगे, monetary का भी बुक से बहुत क्वेश्चन पूछ दिया था, तो हम गेस पे भरोसा ना करते हुए बुक से नोट्स आप लोगों को समझा रहे हैं। विकासशील अर्थव्यवस्था चैप्टर से इसमें जो पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वह एक अर्ध विकसित देश अफ्रीका में पाए जाने वाले चौपाए जिराफ की भांति है, यह कथन किनका है? प्रोफेसर सिंगर के। प्रोफेसर सिंगर ने कहा है कि जो एक अर्ध विकसित देश जो होता है ना, वो अफ्रीका में पाए जाने वाले चौपाए जिराफ की भांति, यानी कि अर्ध विकसित देश पर इन्होंने तंज कसा, कमेंट किया हुआ है। जो अर्ध विकसित देश वैसे ही होता है जैसे अफ्रीका में जिराफ, ठीक है। यह कथन प्रोफेसर सिंगर का है। अगला है अर्ध विकसित देशों में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? तो अर्ध विकसित जो देश होता है ना, उसमें अदृश्य बेरोजगारी होती है। देखिए तीन प्रकार से आप समझ सकते हैं। एक होता है विकसित देश, डेवलप्ड कंट्री, जैसे अमेरिका है, जापान है, ये सब विकसित देश में है। और एक होता है अर्ध विकसित या बोल सकते हैं विकासशील, यानी कि जो डेवलपिंग है, यानी कि विकसित है नहीं लेकिन विकसित होने जा रहे है, जैसे भारत है, विकासशील देश है, ठीक है। और अर्ध विकसित देश, अर्ध विकसित देश का मतलब हो गया जो अभी भोजन के लिए भी जूझ रहा है, जैसे पाकिस्तान है, ठीक है, ये अर्ध विकसित है, सॉरी अविकसित देश है, क्योंकि वहां पे कुछ भी नहीं है। आप लोगों को पता होगा indian economy है, आप यहाँ पे भारतीय अर्थशास्त्र को पढ़ेंगे, फिर अर्थशास्त्र को जानेंगे। तो अर्ध विकसित देशों में बेरोजगारी होता है किस टाइप का, तो अदृश्य। आगे है, यह परिभाषा किसकी है कि अर्ध विकसित देश वे हैं जिनमें प्रति व्यक्ति वास्तविक आय अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और पश्चिमी यूरोपीय देशों के प्रति व्यक्ति आय से कम हो। यह संयुक्त राष्ट्र संघ का परिभाषा है। और बिल्कुल मैंने अभी जस्ट आप लोगों को बताया है, जो अमेरिका जो है, ऑस्ट्रेलिया जो है, जापान जो है, ये विकसित देश है। तो विकसित देश का हम पहचान कैसे करेंगे? तो जिस देश का प्रति व्यक्ति आय अधिक होगा, इंडिविजुअल जो पर्सन का इनकम है वो अगर अधिक है, इसका मतलब वो डेवलप्ड कंट्री है, और अगर बढ़ रहा है तो डेवलपिंग कंट्री। तो यह परिभाषा जो अर्ध विकसित देश वे हैं जिनमें प्रति व्यक्ति वास्तविक आय अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और पश्चिमी यूरोपीय देशों की प्रति व्यक्ति आय से कम हो, यह परिभाषा संयुक्त राष्ट्र संघ का है। आगे है, अर्ध विकसित देशों में निम्न स्तरीय जनसंख्या साम्य जाल पाया जाता है, ये लिवे, लिवेंस्टीन का स्टेटमेंट है, ठीक है। चलिए, भारत में पंचवर्षीय योजना का निर्माण, इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछा जाता है और सभी के सभी क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग एक एक पॉइंट को, एक एक टॉपिक को ठीक ढंग से समझें, जानें, पढ़ें। चलिए, तो भारत की पंचवर्षीय योजना को क्या कहते हैं? तो भारत की जो पंचवर्षीय योजना है उसको हम लोग बोलते हैं राष्ट्रीय योजना या मैक्रो लेवल योजना। भारत में योजना आयोग की स्थापना हुआ था, तो मार्च 1950 ईस्वी में भारत में योजना आयोग की स्थापना हुआ था, ठीक है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और वर्तमान में योजना आयोग को खत्म कर दिया गया। जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने तो योजना आयोग को खत्म करके योजना आयोग के जगह पर नीति आयोग, नीति आयोग नाम रख दिया गया, ठीक है। योजना आयोग का भी अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे और नीति आयोग का भी अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होते, यानी कि जो पीएम होंगे वो उसका अध्यक्ष होगा, ठीक है। तो बहुत लोग ये जान लेते हैं जो नाम याद कर लेना, तो नाम आपको नहीं याद करना है, आपको वो पद याद रखना है, क्योंकि जो उस पद पे आसीन व्यक्ति होंगे वो उस आयोग का अध्यक्ष हो जाएगा। नियोजन संबंधी नीति निर्धारण करने वाली उच्च स्तरीय संस्था को क्या कहते हैं? तो नियोजन संबंधित नीति निर्धारण करने वाली उच्च स्तरीय संस्था को राष्ट्रीय विकास परिषद कहा जाता है। आगे है, राज्य स्तरीय नियोजन तंत्र के महत्वपूर्ण निकाय होते हैं। राज्य स्तरीय नियोजन तंत्र के महत्वपूर्ण निकाय होते हैं तो आयोजना विभाग। प्रथम पंचवर्षीय योजना के बारे में आप लोग जानिए। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन में हुआ था, ठीक है। हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित है। ये पूछ देगा जो प्रथम पंचवर्षीय योजना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन में। ये किस मॉडल पे आधारित था, तो हैरोड डोमर मॉडल पर। आगे है, इसमें जो प्रथम पंचवर्षीय योजना था उसमें प्राथमिकता क्या था, तो उसमें प्राथमिकता था कृषि, कृषि पर जोर दिया गया था। राष्ट्रीय आय में वृद्धि 18% हुआ था और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि 11% हुआ था। ये प्रथम पंचवर्षीय योजना का रिजल्ट है, ठीक है। जो प्राथमिक प्रथम पंचवर्षीय, क्योंकि पांच वर्ष का प्लान तैयार है, पांच वर्षीय योजना को आप समझ लीजिए, पाँच वर्षीय योजना जो है ये पाँच साल का रोड मैप होता है। इस पाँच साल में हमको किस पर विशेष जोर देना है, ये नहीं जो मतलब कृषि का ही कार्य किया गया, कार्य तो सब किया गया, लेकिन जो स्पेशली फोकस्ड था, जो सबसे अधिक जिस पे काम किया गया वो था कृषि पर। इससे क्या हुआ तो राष्ट्रीय आय में 18% की वृद्धि हुई और प्रति व्यक्ति आय में 11% की वृद्धि हुई। ठीक है, चलिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना 1956 से 61 में हुआ था। ठीक है, ये सीरियल में देखिए चल रहा है, इक्यावन छप्पन, छप्पन इकसठ, पांच वर्षीय योजना पांच साल का। पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था। ये जो था हेरोड डोमर और ये है पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित। ठीक है, आगे देखिए मुख्य उद्देश्य, तो मुख्य उद्देश्य में था समाजवादी समाज की स्थापना करना, समाजवादी समाज की स्थापना करना। प्राथमिकता क्या था? उच्च प्राथमिकता, यानी कि सबसे अधिक जो फोकस्ड था वो क्या था? तो भारी उद्योगों व खनिजों पर, भारी उद्योगों व खनिजों पर 24% राशि यहां खर्च किया गया था। ठीक है, द्वितीय प्राथमिकता यानी कि सबसे टॉप लेवल पर था भारी उद्योगों व खनिज, और द्वितीय लेवल पर था यानी कि प्राथमिकता में यातायात व संचार, इस पर 28% जो था राशि का व्यय किया गया। चलिए, दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला के इस्पात कारखाने इसी योजना के दौरान स्थापित किए गए। आप लोग सुने भी होंगे, दुर्गापुर इस्पात कारखाना, भिलाई, राउरकेला। तो ये द्वितीय जो पंचवर्षीय योजना था उसी के दौरान इस सब का स्थापना हुआ था। तृतीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ, इसका जो उद्देश्य था वो अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना तथा स्वतः स्फूर्त अवस्था में पहुंचाना। क्या था उद्देश्य? अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना तथा स्वतः स्फूर्त अवस्था में पहुंचाना। प्राथमिकता था कृषि तथा उद्योग, यानी कि पहले दोनों को ही रिवाइज किया गया। ठीक है, उस पर जो भी उनको फीडबैक मिला उस फीडबैक के आधार पे उस काम को थोड़ा और आगे ले जाना। उन्नीस में पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से बोकारो में Bokaro iron and steel industries की स्थापना की गई। उन्नीस में पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से बोकारो में Bokaro iron and steel industry की स्थापना की गई। ठीक है, भारत चीन युद्ध, भारत पाक युद्ध और सूखा के कारण यह असफल हो गया था। ठीक है, यानी कि उसी दौरान दो तीन घटना घटित हुआ जिसके वजह से ये जो पंचवर्षीय प्लान था ये सफल नहीं हो पाया, असफल हो गया। ठीक है, इसी के दौरान हरित क्रांति का जन्म हुआ था। पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, रजत क्रांति और भी बहुत सारे क्रांतियां थी। तो आप लोग उस वीडियो को देखे होंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। अगर नहीं देखे होंगे तो उसका लिंक भी आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, आप जरूर देख लें, क्योंकि बुक से बुक का निचोड़ है, तो यह देखना आप लोगों के लिए काफी हेल्प, गेस पेपर से ज्यादा महत्वपूर्ण यह वीडियो हो जाता है, ठीक है। चलिए, योजना अवकाश जो था 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर हुआ। योजना अवकाश 1966 से उनहत्तर, एमएफएस में बहुत सारे डेट्स पूछ लिया गया था, तो इसमें आपको थोड़ा डेट्स पे भी काम करना पड़ेगा। मैं सभी इंपॉर्टेंट डेट्स आप लोगों के सामने लाऊंगा, आप लोगों को बस वीडियो को देखकर उस टॉपिक्स को क्लियर करके जाना है, ठीक है। योजना अवकाश जो था ये 3 वर्ष का था, ये तो स्वाभाविक बात है, आपको पता ही है, 1966 से उनहत्तर 3 साल का। इस अवधि में 3 वार्षिक योजनाएं तैयार की गई। 3 साल का था, 3 वार्षिक योजनाएं तैयार की गई। कृषि तथा उद्योग क्षेत्रों को समान प्राथमिकता दी गई, यानी कि दोनों में ना किसी को बड़ा ना किसी को कम किया गया, यानी कि, अ, समान प्राथमिकता से इन दोनों पे काम किया गया, ठीक है। आगे है, भारत में योजना अवधि में 3 बार योजना अवकाश, ये भारत में जो योजना अवधि था उसमें 3 बार योजना अवकाश लाया गया। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, अभी तक हमने 3 पंचवर्षीय योजना को पढ़ा है, अब ये चतुर्थ पंचवर्षीय योजना को हम लोग पढ़ेंगे। ये 1969 से 1974 के बीच में हुआ था, ठीक है। ये जो था डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित था, डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित था, ठीक है। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था स्थायित्व के साथ विकास तथा आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। चतुर्थ, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना का जो उद्देश्य था मुख्य वो था स्थायित्व के साथ विकास तथा आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। श्वेत क्रांति का जन्म इसी के दौरान हुआ था, ठीक है। ऐसा पूछ देगा, देखिए ट्रिकी क्वेश्चन पूछता है, आपको समझना है किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हरित क्रांति का जन्म हुआ, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान श्वेत क्रांति का जन्म हुआ। श्वेत क्रांति से तो क्वेश्चन आना ही आना है, पूछेगा ही, तो आपको, अ, समझना है, समझ के जाना, रट के जाइएगा तो फंस जाइएगा और सब बाद में बोलिएगा जो सर आ, मिला ही नहीं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन सब मिलता है, बस आपको समझ की जरूरत है। आप समझ को थोड़ा डेवलप कीजिए, सारा चीज समझ में आ जाएगा। और पार्ट 3 में तो हम करवाएंगे ही आप लोगों को। पांचवी पंचवर्षीय योजना जो 1974 से 78 ही रहा, यानी कि 4 साल में ही ये कंप्लीट हो गया। चलिए, मुख्य उद्देश्य जो इसका था वो गरीबी उन्मूलन, उन्मूलन का मतलब होता है खत्म करना, गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। अभी भी आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर भारत का, अ, बहुत नारा सुने होंगे अगर आप न्यूज़पेपर देखते होंगे। वैसे अभी के, अ, स्टूडेंट्स हो या कोई न्यूज़पेपर से तो उतना लगाव रहता नहीं है, फिर भी आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगा न्यूज़पेपर देखिए, इसमें बहुत कुछ, अ, रहता है, बहुत इन्फॉर्मेशन रहता है। इसी योजना में 20 सूत्री कार्यक्रम 1975 में शुरुआत हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। इसी योजना में 20 सूत्री कार्यक्रम कब हुआ? 1975 में शुरुआत हुई। अनवरत योजना 1978 से 1980 के बीच में, ये गुन्नार मिर्डल मॉडल पर आधारित था, ठीक है। चलिए, उन्नीस सौ अठहत्तर से तिरासी अवधि के लिए अनवरत योजना मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी के सरकार द्वारा बनाई गई, लेकिन इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली नई सरकार द्वारा 1980 में ही समाप्त कर दिया गया। इस बीच में राजनीतिक उथल पुथल मच गया था। पहली बार 1978 ईस्वी में गैर कांग्रेसी सरकार, यानी कि 1978 नहीं 77 ही था, इससे पहले आ, मोरारजी देसाई आ, से पहले जो भी प्रधानमंत्री बने वो कांग्रेस के ही थे, लेकिन फर्स्ट टाइम इनके नेतृत्व में, मोरारजी देसाई के नेतृत्व में जनता पार्टी की सरकार बनी थी जो बिना कांग्रेस के थे, ठीक है। तो इन्होंने जो भी योजना बनाए थे, लाए थे, उसको फिर से देखिए, वो जो सरकार बना बहुत दिन चल नहीं पाया, 1980 में खत्म हो गया और इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी और सभी योजनाओं को खत्म कर दिया। ऐसा सभी करते हैं, जो आते हैं तो अपना नाम उसमें दे देते हैं, ताकि जैसे आपको पता होगा पहले था इंदिरा आवास, जिसको अब बना दिया गया प्रधानमंत्री आवास, ठीक है। मध्यान्ह भोजन था, पीएम पोषण हो गया, तो ये सब नाम चेंज होता रहता है। छठी पंचवर्षीय योजना 1980 से 85 में, इसका मेन ऑब्जेक्टिव था गरीबी उन्मूलन और रोजगार में वृद्धि। सातवीं पंचवर्षीय योजना था वो 1985 से 90 में था, जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पे आधारित था, ठीक है। नारा इसमें क्या दिया गया तो भोजन, काम और उत्पादन। ऐसा क्वेश्चन पूछेगा जो भोजन, काम और उत्पादन किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया, तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में कब, तो पचासी नब्बे के बीच में। ये सातवीं पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित था, तो जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल, ठीक है। नारा समझ में आ गया। फिर आया योजना अवकाश जो कि 1990 और बिरानवे ईस्वी में था। फिर 1 अप्रैल 1980 से 31 मार्च उन्नीस सौ बानवे तक राजनीतिक अस्थिरता एवं आर्थिक संकट के कारण से यह योजना बनाई गई। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे से संतानवे, इसमें जो सर्वोच्च प्राथमिकता दिया गया वो था मानव संसाधन का विकास। नौवीं पंचवर्षीय योजना संतानवे से 2002 में सर्वोच्च प्राथमिकता इसमें था न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास। दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 7 में, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 7 से 12 में, बारहवीं पंचवर्षीय योजना कब था देख लीजिए 2012 से 17 में। मैं तो स्टार्टिंग में ही आप लोगों को समझा दिया था जो नीति आयोग की स्थापना हो गया था, ठीक है, 1 जनवरी 2015 को। 2014 में भारत के प्रधानमंत्री कौन बने, नरेंद्र मोदी, ठीक है। और इनके बनते ही योजना आयोग को खत्म करके नीति आयोग का गठन किया गया 1 जनवरी 2015 को। बंबई योजना प्रस्तुत किया गया 1943 ईस्वी को। श्री एम विश्वेश्वरैया ने सन 1934 में किस पुस्तक में योजना की प्रथम रूपरेखा तैयार की थी, तो इसका नाम होगा प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। इस पुस्तक में भारत के विकास 10 वर्षीय कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया था। तो पंचवर्षीय योजना से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते थे इसमें कवर किया। एक जल्द वीडियो बहुत जल्द आप लोगों के लिए फिर अपलोड होगा और कल हम गेस पेपर को भी कवर कर लेंगे। ऐसा नहीं है गेस पेपर को छोड़ेंगे, हम मनोरमा और रेखा दोनों गेस पेपर को भी कवर करेंगे। मतलब आपको ओवरऑल इकोनॉमिक्स इकोनॉमी से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बस आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स से आगे जरूर शेयर कर दें। एक शेयर तो जरूर बनता है। धन्यवाद।